तो हम अभी चेटर नमबर त्री टाइपस ऑफ एस्टीमेट के बारे में स्टडी कर रहे हैं और हमारे चेटर नमबर त्री में अभी हम एस्टीमेट क्या होता है एस्टीमेट के लिए किन कीन चीजों की रिकोवार्मेंट होती है जैसे की ड्रॉइंग्स रेड और स्प्रेसिफिकेशन इनके बारे में हमारा डिस्कस्शन हो चुका था उसके बाद हमने हमारे प्रीवियस लेक्चर में टॉपिक स्टार्ट किया था टाइपस ऑफ एस्टीमेट एस्टीमेट किते प्रकार के होते हैं अब इस लेक्चर में हम चार एस्टीमेट के बारे में डिस्कस करेंगे वह है रिवाइज एस्टीमेट सप्लीमेंट्री एन रिवाइज एस्टीमेट सप्लीमेंट्री एस्टीमेट एन लास्ट में एनूवल रिपेर एनूवल मेंटेनेंज एस्टीमेट तो सबसे पहले हम तीन एस्टीमेट के बारे में डिस्कुशन करते हैं वो तीन है रिवाइज एस्टीमेट नेक्स्ट इस सप्लीमेंटरी एस्टीमेट एंड लास्ट इस सप्लीमेंटरी एंड रिवाइज एस्टीमेट इन तीनों एस्टीमेट को समझने से पहले मैं आप वे बात बता दूँ कि कोई भी हमारे पास अगर एक कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है तो इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करना या नहीं करना है इसके लिए हमें सबसे पहले क्या चाहिए एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल और एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल के लिए कौनसा एस्टीमेट बनाये जाएगा प्रिलिम्नरी एस्टीमेट जब प्रिलिम्नरी एस्टीमेट रेडी हो जाएगा तो फिर ये चेक किया जाएगा कि जो भी हमने preliminary estimate में estimular cost obtained की थी वो सही है या नहीं और जो contract है या tender है उसको arrange करने से पहले start करने से पहले last में हमें technical approval obtained करना पड़ेगा और technical approval obtained करने के लिए हम detailed estimate बनाते हैं तो preliminary estimate और detailed estimate का requirement administrative approval और technical approval के लिए होता है यहां पर जब technical approval मिल जाता है तो फिर टेंडर्स invite किये जाते हैं advertisement release होता है market में कि ऐसा कोई construction project आया है इससो complete करना है अलग-अलग market में जो builders हैं वो tender fill करते हैं और जब उन सारे builders जो की tender fill कर रहे हैं उन में से हमें lowest bidder मिल जाता है तो then फिर उस lowest bidder के साथ contract arrange किया जाता है contract arrange करने के बाद project जो work है वो start हो जाएगा और उसका execution part आ जाएगा जब उसका execution work start हो जाएगा तो इस दोरान बीच में कुछ ऐसी condition आ जाती के हमें कुछ और estimate बनाने पड़ते हैं और वही कुछ extra condition के साथ में revised या supplementary या supplementary बनाते हैं मतलब किसी भी project के लिए preliminary estimate और detailed estimate तो बने गई बनेगा जो उसके project work के start होने से पहले बनते हैं काम चालू कर सकते हैं या नहीं वह गया preliminary फिर preliminary सी जो cost मेली उसको एक बार और शेक किया जाएगा उसके बाद work start होता है अब suppose मालो जब detailed estimate यहां पे किया गया तो आप सभी जानते हैं कि detailed estimate के अंदर उस project से संबंदि जितने भी कारे होते हैं जितने भी work उसमें involved हैं जिसे कि earth working excavation और प्लास्टरिंग, pointing, steel and iron work, wooden work, plastering and pointing work, painting, varnation, disturbing, etc. उसमें जितने भी work involved हैं वो सब हमें मालूम चल जाते हैं retail estimate बनने के बाद तो माली तक किसी भी construction project में n number of work हैं कितने work हैं उसमें n number of work और वो जो अलग-अलग वर्क हैं उसमें कुछ material यानि सामगरी की requirement है कौन-कौन से material जैसे की cement, sand, gravel, reinforcement, steel wire, paint इसे अलग-अलग सामगरी के हमें requirement है तो वो सामगरी हम मालेते हैं कि जो हमें material की requirement है वो है M number of material मतलब किसी भी construction project हो complete करने के लिए मान लीजिए N work उसमें involved है और उस N work हो complete करने के लिए जो हमें सामगरी चाहिए जो material चाहिए वो M है M is the number of material and N is the number of works involved in that project तो क्या होता है कि आपका जो भी project है, कोई भी project हो उसमें preliminary estimate तो बनाएंगे और detail estimate तो बनाएंगे परन्तु project के execution के दोरा अगर उसके number of work में जो की पहले से थे और material में कुछ changes आते हैं, कुछ deviation आते हैं जिससे cost में कोई changes ना आएं या कुछ cost में saving हो या कुछ extra cost लग जाती है तो इसके लिए हमें अलग से estimate बनाना पड़ता है और वो जो अलग से estimate बनाते हैं उन्ही का नाम है revised supplementary and supplementary and revised estimate मतलब ये तीन estimate हर एस project के लिए नहीं बनाएगे हर project के लिए कौन सा estimate बनेगा प्रिलिम नहीं है in detail अगर project के execution के दोरान material में या work में कुछ changes आते हैं जिससे extra cost लग जाती है cost बच जाती है भले cost ना लगे या ना बचे परन्तु extra कुछ work आ जाता है अलग से कुछ काम आ जाता है या अलग से कुछ material में change आता है तो हमें ये तीन estimate बनाने पड़ते हैं अब हम इन तीन estimate को समझने चलते हैं I hope आप revise supplementary और supplementary and revise estimate के बारे में समझ पाए होंगे कि कब इन estimates को बनाए जाता है ठीक मनदा में सभी projects के लिए नहीं बनाते हैं अब हम detail में समझने चलते हैं कि revise supplementary and revised estimate कब बनाए जाते हैं नाव इन तीनों की definition के अंदर कई साथे contradictory statements आते हैं और exam में पुछते भी कि यह वाला कब बनाएंगे यह वाला कब बनाएंगे यह वाला बनाएंगे इसको लेकर जो revise estimate है इसको हम तीन conditions के अंतरगत बनाते हैं प्रोजेक के execution के दोरान जब प्रोजेक का कारी चल रहा है उस दोरान फिल्ड पर कुछ तीन इस्ततियां पैदा होती है जिसके तखत revise estimate दोबारा से बनाना पड़ता है इन स्पाइट ऑफ detailed and preliminary detailed and preliminary में तो हो चुका है उसके अलावा revise भी बनाना पड़ता है तीन इसी कुछ conditions होती है कभी कभी एक ऐसी condition आती है जिसके बारे में हम discuss करेंगे एक ऐसी condition आती है जब supplementary estimate बनाना पड़ता है और दो ऐसी condition आती है जब supplementary and revise estimate बनता है तो चलिए हम इन ही conditions के बारे में discuss करते हैं सबसे पहले हम अगर यहां पर बात करें कि अगर हमारे पास suppose कोई एक construction project है एक्जामपल जो बोड़ रहा है उसको समझना और उस construction project में N number of work हैं कोर कोर से work है अर्थ वर्किन excavation हो रहा है DPC work हो रहा है cement concrete foundation work हो रहा है brick working super and sub structure हो रहा है RCCRB work है plastering pointing work है ठिक और आपका steel iron work है wooden work है यह बहुत सारे work है अब कोई साभी एक वर्का में एक्जामपल ले लेता हूं suppose आप मालीजे में एक्जामपल लेता हूं flooring work का ठीक अब flooring work उसके अंदर included है construction project है उसके detailed estimate में मैंने flooring work को लिया हुआ है flooring work में एक work आता है tiling work floor जब बनाते हैं तो कौन-कौन से कारी होंगे floor के अंदर flooring work के अंदर एक तो cement concrete दूसरा क्या जाएगा plastering और तीसरा उसके बाद क्या लगाना पड़ेगा floor में मतलब जब floor बनता तो floor के से बनता है पहले cement concrete लगाना पड़ता है floor में उसके बाद उसके उपर plastering होती और free tiles लगती है अब मालीजिए जब मैंने detailed estimate prepare करा तो उसमें मैंने एन नंबर आफ वर्क में से एक वर्क मेरा flooring वर्क भी था उसके अंतर गड़ टाइलिंग थी और tiles हमने कौन सी ले रखी थी हमने कोई marble ले रखी थी suppose और marble कौन सा marble लिया था white marble लिया था तो उससे costing हमारी जो आ रही थी फ्लोरिंग वर्की वह suppose आ रही थी 500 रुपीज कितनी आ रही थी 500 रुपीज सपोज मान लो जब हमने detailed estimate बनाया तो उसमें जो material था वो white marble हमें लेना था जब प्रोजेक्ट चल रहा था एक दिन अचानक क्या हुआ फिल्ड पर honor आया contractor work execute करवा रहा था और honor भागते वक्त आया अरे भईया रुख जाओ जो फ्लोर में आप हमारे hall में drawing room में जो white marble लगाने के अपनी बात हुई थी वो मत लगाओ उसकी जगे आप एक काम करो green marble ल आ जेता हूं अब हुआ कि मार्केट में रेट सेम है मार्केट में रेट क्या है सेम तो अभी भी costing कित्ती आएगी 500 रुपई ही तो आप बताओ क्या यहां पर contractor का कुछ extra पैसे लगे क्या नहीं क्या कुछ पेसे पास बचपाई क्या नहीं मलनल ना तो extra कुछ पैसे लगे न यहां पर क्या वर्क चेंज होके क्या फ्लोरिंग्वर्क नहीं करने की पाख चल रही है ऐसा भी नहीं है फ्लोरिंग तो हो रहा है यह थैलिंग में नंतर चालू हो गया सामगरी चेंज हो और मतेर का डेवेशन आए जिससे प्राइज मनी में कोई चेंजेस नहीं आ रहा है तो कॉंटेक्टर बोलेगा जी साब बिल्कुल हम ग्रीन मार्वल लगा देंगे और वो एक अलग से एस्टीमेट तयार करेगा सिर्फ फ्लोरिंग वर्क का एक अलग से एस्टीमेट बनेगा उसमें लोडिंग वर्क लिखा जाएगा सारी कैलकुलेशन लिखी जाएगी सेमें कॉंकिट की प्लास्टरिंग की और टाइलिंग की और टाइलिंग में ग्रीन मार्वल मेंशन किया जाएगा प्राइज यद्द भी अभी पांट सो रुपे होगी और उस जो नया अलग से बना उस फ्रॉम ओरीजिनल जो पहले हम मटेरल ले रहे थे उसके बजाए हमें दूसरा कोई मटेरल लेना है विज ड़स नाट लीड़ टू कास्ट सेवी अगर पेसे की कोई बचत नहीं हो रही है तो ऐसे कैस में रिवाइज एस्टिमेट बनाकर उस फ्लोरिंग का अलग से एक एस फ्लोरिंग गी था फ्लोर में टाइलिंग में सबस्कूज मानलो लगाने की बात थी और कौंसा मारबल यहां पे यूज करना था वाइट मारबल यूज करना था कॉस्टिंग इत्य थी फ्लोरिंग वर्क पांसो रुपे ऑनर अगले दीन एक दिन वापिस भागा-भागा आया और बोला कि शभड़ च्छट पर आप जो फ्लोरिंग वर करें टेरेस पर उसमें मार्बल मत लगाओ में अपना माइंड ही चेंज़ कर दिया उसकी जगे च्छट पर आप मौजेड टेराजो वाली टाइल्स लगा दो अब मोज़े टराजों की जो टायस आती ही वो सस्ती आती है उससे फ्लोरिंग वर्क की जो कास्टिंग है वो 300 रुपे हो गई तो यहाँ पर 200 रुपे की सेविंग हो गई कॉंटिंटर के पास 200 रुपे बच गए तो ऐसे केस में कॉंटिंटर बोलेगा जी साब बिल्कुल फ्लोरिंग वर्क में मोज़े टराजों लगा दूगा और अब वो अलग से एक फॉर्म में तयार करेगा एक नया एस्ट्रीमिट तयार करेगा से फ्लोरिंग वर्का जिसमें सिमें, कॉंक्रीट, प्लास्टरिंग और टाइलिंग की कैलकुलेशन दिखी जाएगी और वहाँ पे मटेरियल में वाइट मार्बल की जगे मोज़े टराजों के रेट लिये जाएगे और वो जो नया एस्ट्रीमिट बनेगा उसे सप्लीमेंटरी और रिवाइस एस्ट्री ओरिजिनल विच लीड्स टू कॉस्ट सेविंग आए वोब आपको यह समझी में आया होगा में एक दम धीरे दीरे एक्जाम्पल के साथ में यहीं समझा रहा है तो यहां पर हमें यह समझी में आएगे अगर कभी भी किसी कैसेशन पुजिप में मटेरिल का डिविशन आता दीए तो सप्लीमेटरिय रिवाइज एस्टिमेट बनेगा ना अब आता है अगर सब्समान लोग कोई एक चंस्ट्रक्शन पोजेटे उसमें एन नंबर आफ वरक हैं कौन-कौन से वरक हैं एन नंबर आफ वरक हैं कौन-कौनसे वरक एक्जामपल के तोड़ पर आर्थ वर भागा भागा आया कोंटेक्टर के पास में और बोलता साथ जितने कार हम कर रहे थे नमबर आप वर्क वो तो ठीक है पर जो मेरा ड्रॉइंग रूमें जो हॉल मकान का उसमें हॉल में जगे पर फायर प्लेस बना दो आग की जगा बना दो और ना में परपस के लिए जो बना इसा कॉंटेक्टर बोलता है कि बड़्य एक एक le I can बता रें ये वाला वर्क आपने पहले से मैंशन नहीं किया था ये फायर प्लेस बाने की आप बात कर रें आपकी एक जगहां बनाने की बात कर रहें जहां ठंड में आग लगा सकते हैं यह आप ही बता रहे आपने पहल फायर प्लेस की लिए पूरा एक calculation करना पड़ेगा तो एक format तयार करेगा पेज लेगा उसमें फायर प्लेस की पुरी calculation करेगा और एक नया estimate तयार करेगा वो जो नया estimate होगा उस नय estimate को supplementary estimate का आजाएगा आप इसके नाम से भी समझ सकते हैं supplementary का मतलब है additional इडिशनल वर्क विज सप्लीमेंट दी ओरिजनल वर्क मतलब जित्तेकार यह पहले थे उनको एड़ाउन करने के लिए उनके साथ में सप्लीमेंट मतलब एक्स्ट्रा में एक और कार यह आ जाए तो एसे केस में सप्लीमेंटरी एस्टिमेंट बनाये जाएगा तो इसके नाम से भी आप इसको पकड़ सकते हैं सप्लीमेंटरी एस्टिमेंट का मतलब है कार यही कुछ नया आ जाए देगे तीनों में अंतर भेदे यहां पर कार यह नया नहीं आया का समारिया उत्ते ही हैं बट मटेर्यम में चेंज़श हुआ पर पैसे में कोई बचत ना हो तो रिवाइस्ट और पैशे एक्स्ट्रा लग जाएं तब भी रिवाइस्ट अगर कारी नहीं नहीं आएं मटेरियल में डेशन तो आपकर पेसे की बचत हो जाए तो supplementary in revised और अगर कुछ extra कार ये निकलाए तो फिर supplementary estimate बनाए जाता है अब अगर यहाँ देखें तो supplementary estimate की एक condition थी जो की मैंने बता दी कुछ extra कार ये निकलाए supplementary in revised की दो condition थी एक मैंने बता दी मतलब एक condition यहाँ पर हम बची है और इसमें तीन condition थी एक मैंने बता दी मतलब इसकी दो condition हम बची है अब यह जो मैंने यहाँ बचाया इसको हम एक example के तू समझते हैं आप example पकड़िएगा दो दोस्ते हैं और अपने घर पर कि एसी प्लस के यूट्यूब चैनल पर क्वांटिटी सर्वेंग इन कॉस्टिंग का लेक्चर देख रहे थे आटे लेक्चर बढ़ते-बरते उनने भूब लगी तो एक दोस्त बोलता है कि चलंब हासे कुछ सबजीी ओर्डर करके लेके आते बहाँ से कुछ खाना प्रेक करवाक है लेके आते हैं इस दोस्ते दोस्त ने इक साने मेंत्रून शोटी कर चलते हैं वह दूनों है एक masking भाईयाव एक बटर पनीर मसाला पेक दो क्या पेक करने का बोला बटर पनीर मसाला जो रेस्टोरेन वाला था उसने मैं displaced का बील पकड़ा दिया बटर पनीर मसाला लिखा हुआ बो वे जो दोग थे वह अनर थे जो सब्जी है वे प्रोजेक्ट हो गया और जिसमें रेस्टोरेंट वाला कॉंट्रेक्टर हो गया और उसमें जो यह बिल दिया है सपोस्ट डिकली डिटेड हो गया अब वो वेट कर रहे थे रेस्टोरेंट वाले ने बोला कि वह थोड़ा दूर खड़े तरो वेट कर लो सबसी प्रिपेर होके आपको थोड़ी देरे में हम डिलेवर करते हैं अंदर से कुक जो है वो दोड़ता हुआ अले साथ घजब होगया घजब होगया मेनिजर ने बोला क्या हुआ रेस्टोरेंट के मेनिजर ने बोला क्या होगया तो कुक बोलता है कि साथ बटर खत्म होगया बटर नहीं है मटर डाल दूं क्या मटर है बटर नहीं है इस वह दो बच्चे है दुसरे का मूह देख रहे थे मिने जर बोलता क्या करें बटर की जगे उतर मिला दे तो उनको ठखाना कोई खाना चाँ क्रे 12 के मिला दो मिल है तो वह जब अब नया बिल बनेगा तो उस नहीं बिल में बटर की जगे अब क्या मिलेगा मटर पनीर मसाला और पेसे अभी भी किते रहेंगे 200 रूपे सबजी अभी भी उन्होंने एक ही पेक कराई है कार अभी भी एक ही है बट मटेरियल का डेवेशन हुआ और पेसे में कोई चेंजेज नहीं आए तो उसने जो नया बिल बनाया अब रेस्टोरेंट के मेनेजर ने उसका नाम होगा रिवाइज एस्टीमेंट इसी एक्जामपल को हम कंडीनियू करके सप्लीमेंटरी एस्टीमेट समझते हैं वो दोस्त जब दोनों ने बटर पनीर मसाले का ओडर दिया तो आपस में बात करते हैं कि भाई मेरे दोस्त भी आ रहा है उन पर अपन तीन लोग हो जाएंगे क्यों ना हम साथ में कुछ और वो और कर देंगे तो भया दोनों रेस्टोरेंट वाले को बोलते हैं भया बटर पनीर मसाले के साथ में एक दाल तड़ा भी आडर कर दो दाल कर भी पैकर वादो इसकी कौस्टिंग थी 200 रुपे और इसकी कौस्टिंग थी 100 रुपे तो अब जो नया बिल बनेगा उस नये बिल का नाम होगा सप्ली मेंटरी एस्टीमेट एक्जामबल को सोच के किसी रेस्टोरेंट के जाके वाँके बिल पे नाम आप मत ढूनने लग जाना एक्जामपल दे रहा हूँ कंस्ट्रक्शन पोजे से रिलेट करना रेस्टोरेंट में नहीं गुस्नाया में तो बडर पनीर मसाला और दाज रकिता हो गया सो रुपे मतलब यहां पर अगर देखें तो साथ में एक्स्ट्रा वर दाल तरका भी आ गया तो अब जो एस्टीमेट बना वो गया सप्ली मेंटरी एस्टीमेट और मान लो कि हम यही कंडिशन लेते हैं सप्ली मेंटरी इस्टीमेट को समझने के लिए दोनों लोग वेट कर रहे थे बडर पनीर मसाला का ओडर दे चुके थे 200 रुपे का बिलता दोनों बाहर वेट कर रहे थे वापिस से कुछ दो अन्नों से बार आया अरे साथ घजब हो गया घज कि असी स्थती है कुछ बोलता है क्या बटर मसाला पेक कर दू मैनेजर उन बच्चों से बुष्टा है बच्चे तो खाने उनको खाना था उनने बोला ठीक कर दो तो अब जो नया बिल बना उसमें क्या ना होगा बटर मसाला और अगर आप 20 के 200 रुपे लेता तो वो दो ब क्रेंटरी एं रिवाइस ऐस्टीमेट यहां पर उनकी 100 रुपे बच गए मनलो कार यहां पर एक इता पर पैसे की बचत नहीं हुए रिवाइस एस्टीमेट एक्स्टा कार यहा गया सप्लिमेंटरी एस्टीमेट माटेरिजल में डेवेशन हुआ कार यह वही का भई है बढ मैंने पहलें डिसकस करना है तो अब हम वह डिसकस करने चलते हैं कि तो नहों हम अब डिसकस करने जा रहे हैं रिवाइज एस्टिमेट की दो कंडिशन जोड़ जब भी कोई एक बात को समझेगा जब एक कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट होता है तो सबसे पहले एडिमिनिस्टेटिव अप्रूवल के लिए प्रीडिमेरी की एस्टीमेट त्यार करतें वह त्यार करने के बादय एस्टीमेट बनाते मानलो डिटेटल एस्टीमेट में जो एस्ट्मेटे प्रोजेक्ट की वह है 5,00 1लेक किसле निकलके आई डिटेटल एस्टीमेट से जब कॉंट्रेक्टर करेगा तो उसने जो प्रोजेक्ट के लिए राशी जो रेट कोड कर रहा है यह पूरा प्रोजेक्ट में ते में कर दूमा वो इत्ता है तो वो गया फाइफ लएक रूपीस यह जो यहां पर Amount है इतना Amount Government Contractor को देदेगी और इसलिए इस Amount को कहा जाएगा O.S.S.A. Original Sanktioned Amount इतना Amount Contractor को सरकार देदेगी OASA original sanction amount अब ये जो है ये अनुमानी तागत होती ही पहले से नहीं पता होती है तो कि कुछ न कुछ फिल्ड पर uncertainty होती ही खुदा न खासा कर से कुछ सा नया खर्चा आ जाए तो वो definitely वहाँ पर रेता है तो ये अनुमानी तागत है जितनी उसको sanction हो गई और अब जब project का work execute होना चालू हुआ और execute होके पूरा project सुनना ध्यान से focus on the lecture अगर project का work पूरा complete हो गया तो सारे expenditure जितने भी खर्चे हुए material labor में सारे bill contractor के पास होंगे उन सारे bill की राशी को जोड़कर amount को जोड़कर उससे ये मालूम चल जाएगा कि पूरे project में कितना खर्चा आया expenditure आया और वो जो expenditure है वो उस project की कौन सी cost है final cost है या कौन सी cost है actual cost है वास्तविक लागत है जो उस project को complete करने में लगी तो यहाँ पर एक होता है original section amount जितना contactor को मिलता है और एक होता है expenditure जो वास्तविक में खर्च होते हैं इतना पैसा लगा project में और इतना उसको मिला था अब क्या होता है अगर हम यहाँ पर समझे तो किसी भी construction project में दो चीज़ें हो गई जो भी मैंने आपको समझाया उससे आपको clear हुआ कि दो चीज़ें हो गई एक तो वो amount हो गया जो उसको मिलता है जो सरकार देती है वो गया होई से और एक दूसरा होता है जो हो गया आपका expenditure खर्चाव यह कितना हुआ जब भी हम estimation करते हैं तो हम इतना accurate तो नहीं कर पादेगी भाया जितना हम अनुमान लगाएंगे उतना का उतने exact खर्चाव थोड़ा बहुत आसपास कही न कहीं चीज़ें लाए करती हैं तो मतलब अगर OSA मानलो 5 लाक रुपे हैं तो expenditure आपका 4,90,000 भी हो सकता है और expenditure आपका 5,10,000 भी हो सकता है दोनों condition बन सकती है मतलब जो OSA वो expenditure को exceed कर सकता है और expenditure भी OSA को exceed कर सकता है अगर expenditure कम रह गया और OSA expenditure को exceed कर गया तो इतना 10,000 का amount contractor के पास उमें जमा रह जाएगा और अगर expenditure OSA को exceed कर गया तो इतना extra amount contractor का लग जाएगा अगर contractor के पास कुछ amount बाकी बचा रह गया या कुछ amount contractor के पास extra लग गया और अगर वो amount कम है तो कोई दिक्कत नहीं है इतना अगर बजग गया तो वो रख ले और ज्यादा लग गया तो वो अपने हिसास से अपने profit से manage करे बड़ यहाँ पर अगर जादा बच जाए और जादा पैसे लग जाए तो ऐसे case में उसको सरकार को return करने पड़ेंगे या सरकार को उसको देना पड़ेगा अगर उसका जादा लगेगा तो और वो जिस एक नए estimate वापिस से बनाये जाएगा कि contactor सरकार को बोलेगा साब आपके 20,000 रुपर मेरे पास बचे रह गए तो या आप return करने लो या फिर अगर उसके 20,000 रुपर extra लग गए तो बोलेगा साब 20,000 रुपर extra लग गए यह उसका bill है और इतने मुझे आप वापिस और दे दो जितने आप में दियते उसके साथ में आप मुझे 20,000 रुपर दे दो इतने मेरे extra लग गए खल्चा extra हो गया था ऐसे case में जब OSA इसको exit करेगा या expenditure OSA को exit करेगा तो एक नए estimate बनाएंगे और उस नए estimate का नाम होगा revised estimate यानि revised estimate के तीन condition थी पहली थी material deviation which does not leads to any cost saving दो condition और बादी बची थी वो दो condition यह हैं वो दो condition कि जब OSA expenditure को exit कर जाए तब या expenditure OSA को exit कर जाए तब भी हम revised estimate बनाते हैं अब केसे बनाते हैं कब बनाते हैं उसको समझते हैं इसमें जो दूसरा नियम है पहला नियम तो हो चुका है सामगरी में परिवतन बड़ कॉस्ट में कोई saving नहीं तब पहला तब बनाएंगे reverse दूसरी condition क्या है अगर original sanction amount जो expenditure होता है उसको अगर exceed कर जाता है by more than 5% when the original sanction amount exceed the expenditure by more than 5% of sanction amount ओएसे खुद के 5% से expenditure को exceed कर जाएगा तो एसे case में भी revise estimate बनेगा और तीसरी condition है कि अगर expenditure अगर expenditure ओएसे को exceed कर जाता है by more than 10% तो एसे case में भी revise estimate बनेगा दोनों केस में पर्सेंटेज ओएसे का है अगर आपका ओएसे expenditure को 5% से अधिक exceed करता है तो भी बनेगा और 10% से expenditure exceed करता है तब भी revise estimate बनेगा बादादी सर यहाँ पे 5 और यहाँ पे 10 और याद कैसे रखें तो अब इस बात को समझेगा मैं example के तुरू आपको समझाता हूं मान लीजिए आपका जो OASA का amount है वो है suppose 100 rupees तो इस 100 इतना amount sanction हुबाता इसका 5% कितना होगा पांच रुपे तो दो बाते हो सकती है खर्चा या तो 96 रुपे का हो और खर्चा या तो 90 रुपे का अब अगर यहाँ पर देखें इन दोनों केस में दो केस हो सकते हैं दो केस यहाँ पर generate हो सकते हैं अब अगर देखें तो OASA इससे जादा है ठीक कितना जादा है यहां पर इस से इस वाले केस में 10 रुपे जादा है और यहां भी कितना है 4 रुपे जादा है कौन OAS है किसे expenditure से 10 रुपे सोखा कितना होगा 10% होगा और चार रुपे सोखा कितना होगा चार परसेंट होगा अगर OAS expenditure का पाच परसेंट से कम है मनदर जो बच रहा है जो जादा अमाउंट है वो पाच परसेंट से कम है तो ऐसे केस में जो अमाउंट यहां पर बचा वो बहुत कम बचा है मनलब अगर यह 100 रुपे है और यह 96 या 95 या 97 या 98 या 99 रुपे है तो expenditure कम तो है और उतना पैसे कांटेक्टर के पास में बच गया कितना बच जाएगा चार रुपे तीन रुपे दो रुपे एक रुपे तो उतने पैसे वो अपने पास में रख सकता है यह पैसे बहुत ही कम बचें पर अगर मानलों को 5% से ज़ादा एक्सिड कर जाएगा जिसे कि इस वाले केस में 5% से ज़ादा हो गया मतलब 10% हो गया तो ऐसे केस में यह amount ज़ादा है और इतना कांटेक्टर को नहीं दे सकते यह बात अभी 100 रुपे की लग रही इसके 10 रुपे आपको कम लग रहे हैं यहाँ पोजेट करोरों का होता है तो यह करोड करीब लिया जाएगा इंदी ने रिवाइज एस्टीमेट रिवाइज एस्टीमेट के नाम पर इतना पैसा उससे अलग से वापिस से लिया जाएगा और दूसरा एक्जामपल लेते हैं माली जी आपका जो ओएसे हैं वो 100 रुपीज है और जो एक्सपेंडिचर हुआ वो हो सकता है कि वो 105 रुपे हो और एक्सपेंडिचर हो सकता है कि 110 रुपे हो या माली जी 120 रुपे हो तो कितना एक्सटा लग गया एक्सपेंडिचर खर्चा पांच रुपे एक्सटा लग गये और यहां भी कितने एक्सटा लगए 20 रुपे एक्सटा लगे 5 रुपे सोगा कितना प 5% ज्यादा लग गया तो कोई दिक्कत नहीं है वो अपने प्रॉफिट में से मैनेज करें पर अगर 20% हो गया तो यह अमाउंट ज्यादा इतना विचादा कहां से मैनेज करेगा तो इतना ओनर को इसको रिटर्न करना पड़ेगा तो गया करेगा जो इतने 20 रुपे एक्स्ट जिनागे कि यह बाई मोर देन 5% हो बाई मोर देन 10% क्या चीज़ होती आपको समझना आया होगा अब बात कर देंगी यह कैसे आद रहें से पांच कब और दस कब तो आप समझ रहा अगर वह से पेंडिचर के 5% से करेगा तो ज्यादा अमाउंट सेंशन होगे और खर्चा क का हुआ तो वह जो राशी है को कॉंटेक्टर के पास बच जाएगी या गवर्मेंट डिपार्टमेंट में बच जाएगी ऐसा भी हो सकता है इससे करेक्शन के चांसे बढ़ेगे तो यहां पर इसलिए जो नियम है वह कम का बनाए और वैसे भी हम कॉंटेक्टर को यानि स्टेंडर्ड और अगर कॉंटेक्टर के पैसे एक्स्टा लग रहे हैं तो वो जब ज़्यादा अमाउंट होगा तब ही उसको रिटर्न किया जाएग तो कि उसके बस प्रॉफिट अल्रेडी होता है क्लियर है आई होप आपको यह दो कंडिशन यहां पर समझना आई होगी अब मैं इनी दो चीज़ों को आपको एक एक्जाम्पल से समझाने की कोशिश करता है कि सबोज माली जीए आपका जो घर है उसमें आपके पताजी है आपकी पताजी को ने आपके घर में गवर्मेंट और आप है आप कोन होगा एक कॉंटेक्टर घर का कोई भी काम कोन करता है आप ओडर कोन देते हैं पताजी आपके जो फादर है उन्होंने मार्केट से कुछ सामान लाने को बोला और कित्ते रुपए दी आपको 500 रुपए तो यह क्या होगी आपका ओएसे औरिजिनल सेंक्शन अमाओ कि जाओ बिटा यह 500 रुपए लो और पास में किराने की दुकाँ से किराने का सामान लेके आओ अब वो जो किराने की शौप थी वो पापा के दोस्त की शौप थी वो पिताजी का दोस्ता अब दो बाते हो सकती हैं जब आप सामान लेके आए तो सामान 510 रुपए का भी हो सकता है और सामान 490 रुपए का भी हो सकता है अगर सामान 510 रुपए का हुआ तो यहां पर कितने रुपए एक्स्टा लगे दस रुपए एक्स्टा लग गए जो शौप कीपर को देना पड़ेंगे कल और अगर 490 रुपए हो गए तो कितने रुपए बज गए 10 रुपी यहां पर क्या हो गए सेव जो कहां चले गए आपकी जेब में तो आप बताएए प्रिक्टिकली ग्राउंड पर सोचना दिल पर हाद रखे बोलना कि किस केस में आपके पताजी यह आपके पताजी का फ्रेंड इसा फुसमान लीजी तो उन्हें किस चीज़ में जादा दिक्कत होगी आपको पॉकेट मनी वो वैसे भी देते हैं हर दिन आपको पॉकेट मनी मलती है तो अगर आपको 500 रूपे किसी सामान को लाने के लिए तो जब आपके पास बच जाएंगे तब जादा उन्हें दिक्कत होगी तकलीव होगी यह जब वहाँ पर एक्स्टा उनके दोस्त को कल देने रहेंगे तो वह अधिक दि है कि जब इस नालायक को मैं हमेशा रोज ही पॉकेट मनी देता हूं तो फिर अब यह दस रूपे एक्स्टा जो है इसको मुझे रिटन करने चाहिए तो इसी ही केस में थोड़े से हार्श नियम बनेगे और यह जो दस रूपे एक्स्टा लगे वो उनका दोस्ते वह आज ही तो कि उसको जाकर दे देंगे सेम ऐसे घवर्मेंट डिपॉर्ट्मेंट में होता है यह कॉंट्रेकटर अगर एक्सटा पईशिस लग गये अगर एक्सपेंडिचर को एक्सट करा तो जो सप्लाईर है उसको पैसे देना वाइकि बशें गें तो कुछ भी नहीं करना हैं जो contractor है वो इस 10 रुपे का नया बिल बनाए in the name of revise estimate और उतने 10 रुपे सरकार release करेगी और उतने supplier को मिल जाएंगे। उसमें दिक्कत नहीं है बड़ अगर contractor के पास पैसे बज गए तो department के लोग भी मिलके खालेंगे और contractor भी खालेगा corruption को बढ़ने के chances हैं और contractor को जब हम already profit दे रहें तो फिर एक्स्टा पैसे उसके पास हम क्यों छोड़ें इसलिए यहाँ पर मियम बनाए गया जब भी खर्चा कम होगा OSS है तो 5% की बाद ध्यान रखना और जब भी खर्चा ज़ादा होगा OSS है तो 10% की बाद याद कर लेना example बता दिया example से याद रखने की कोशिश करना exam के time exam में पूछते हैं यह कि revise estimate कब बनाये जाता है चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं तो जो अभी हमने revised estimate समझा इसकी तीन condition हो जाती है तीनों condition में आपको one by one बता जेता हूं पहली condition क्या है material deviation which does not leads to cost saving दूसरा जब ओय से expenditure को exceed करेगा कितने से सोच समझ के by more than 5 वो 10 by more than 5% पैसे बच रहें तो more than 5% और लास्ट नियम जब expenditure ओय से को exceed करेगा by more than 10% तब डिटेल्ड एस्टीमेंट बनाये जाता है इसके बाद हमने बड़ा तो supplementary estimate वो तो बड़ा simple supplementary estimate तब बनाते हैं जब कुछ काम ही नहीं आ जाए वो तो हमने point लिया अब next term समझने चलेंगे अगला estimate जो किये supplementary and revised estimate की दो condition थी पहली condition मैं आपको बता चुका था पहली condition क्या है इससे कारण कुछ पैसे की बचत हुआ तो supplementary and revised बनेगा अब हम दूसरी condition को समझने चलते हैं कि दूसरी condition इसकी दो condition है अब दूसरी condition को हम समझने चल रहे हैं मान लीजे को यह construction project है जिसमें ऐसा कुछ एक building project है जिसमें ऐसे कुछ beam column बनाने समझेगा और मानेजे इतना सब बनाने को 100% project माना जाता है काम इसका preliminary estimate बना administrative approval बना retail estimate बना technical approval मिला tender डाले गए contact arrange हुआ contractor assign हो गया और काम चालू हुआ हुआ क्या जैसे काम चालू हुआ तो किसी community ने आके उस पर रोक लगवा दी और काम बीच में और स्थाई route से partial route से रोक गया मतलब जो work है वो यहां पर क्या हो गया partially abandoned कार यह कुछ time के लिए इस्तगित हो गया court ने इस्टे लगा दिया project के उपर और जब इस्टे लगा तो मान लो कि जो project है जिसमें ऐसा कुछ बनाना था वो ऐसा कुछ बन पाया या दूसरी condition कि कि जब उसमें बनाना था तो वो आपका इतना कुछ बन चुका है ठीक मान लो कि इतना कुछ बना यह progress की बात कर रहें इतना का मान लो जब court का इस्टे लगा तो खाली इतने हुआ ता तो आपका जो प्रोजेक्ट है वो complete किता हुआ बहुत जरासा हुआ मान लो वो overall project की progress के 5% से कम हुआ ऐसा भी हो सकता है और मान लो यहां पर जो complete हुआ वो 5% से क्या हो गया जादा काम हो गया काफी सारा काम हो चुका है second case में तो आपका जो remaining work है अगर कार्य 5% से कम ही हुआ है तो आपका बाकी बचा जो कार्य वो कैसा है 95% से पांच से जादा कार्य बचा हुआ है और जो कार्य पांच परसेंसे जादा हो चुका है तो कार्य बचा ग major pa 25% से कुछ कम बचा है मनद यहाँ पर कुछ जरासा हुआ है बहुत सारा कारे बाकी है और यहाँ बहुत सारा हो गया कुछ कम पाखी है तो अगर मानेजिए कि कोट का स्टे हटता है और इस प्रोजेक्ट को वापिस स्टार्ट किया जाता है तो आप case number one में देखिए जब बहुत सारा कारे बागी बचाए अभी कुछ कारे हुआ ही नहीं था तो ऐसे में उस project को एक नए project की तरफ वापिस से start किया जाएगा और उसका वापिस से preliminary estimate बनेगा वापिस से retail estimate बनेगा और नए project की तरफ उसको start किया जाएगा परन्तु अगर project बहुत सारा हो चुका था और कुछ कम ही बाकी बचा था मानलो 40% काम हो चुका था मानलो 60% more than 5% तो 60% मानलो 60% क्या 5% से अधी के हां तो मानलो 60% काम हो गया कितना काम बाकी बचाए 40% तो क्या पूरा तो देए उसको वापिस से पूरा नजा करे नहीं कर सकते तो क्या करेंगे यहाँ पर उस project को वहीं से start किया जाएगा जहां पर छोड़ा था और इसका नया estimate बनेगा जिसका नाम होगा supplementary and revised estimate वो जो project था उसके जो detailed estimate था उसके साथ में उसका नईया estimate बनेगा जिसका नाम होगा supplementary and revised estimate और उसके तहत बाकी remaining work को complete किया जाएगा यानि जब भी कोई पोजेट होता है और बीच में कार इस्तरगीत हो जाता है तो अगर कार ये बहुत जरासा ही हुगा तो बहुत सारा बचाए तो एक नया पोजेट की तरह उसको डील करेंगे और अगर आपका जरासा ही काम बागी बचाता है लेस देन 95 परसेंट तो यह से क कचल मैं के इसमें संटि में रिवाइज इस्टिमन बना कर उसे कंटीनियु किया जाएगा इस चीज को इंडियन स्टेंडर के नहीं सब्सक्राइब कि नहें सो रुपय लगते हैं या कुछ costing लगती है कुछ costing लगती है तो अगर बाकी बचा जो काम है उसकी costing original costing जो थी estimator costing उसके 95% से ज़्यादा है जो बाकी बचा काम है उसकी costing बाकी बचा काम की 95% से ज़्यादा है तो मतलब बहुत सारा काम बाकी बचा है तो नया estimate बनाओ और अगर remaining जो का रहे हैं उसकी कॉस्टिंग ओरिजिनल कॉस्टिंग का सुना ध्यान से जो रिमेनिंग बचा का रहे हैं उसकी कॉस्टिंग औरिजिनल कॉस्टिंग का 95% से कम बची है मनलब कुछ जरासी कॉस्टिंग बची है बस लगने की मनलब कुछ जरासा की काम बागी बचाए तब ही supplementary and revised estimate बनाए जाता है तो यहां से supplementary and revised estimate की second condition जनरेट होती है कब बनाएंगे supplementary and revised estimate when a particular construction project is partially abandoned and the cost of the remaining work is less than 95% of the original cost of the project then supplementary and revised estimate is prepared I hope आपको यहां पर दूसरी condition भी समझ में आई होगी दूसरी condition समझ में आई होगी मैं बार और condition को बोलूँगा supplementary and revised estimate की पहली condition क्या material में कुछ changes आए which does not which leads to cost saving जिससे कुछ पैसे में बच्चत हो और अगली condition क्या है कि when work is partially abandoned काम बीच में रुक जाए and cost of remaining work is less than 95% of the actual cost of project या फिर estimated cost of project तो supplementary and revised estimate बनाएं तो यहां पर complete होते हैं हमारे तीन एस्टीमेट रिवाइज एस्टीमेट सप्लीमेंटरी एस्टीमेट सप्लीमें रिवाइज एस्टीमेट मैंने इनको examples के द्वारा समझाने की कोशिश की I hope आपको इस समझ में आया होगा नाव अब हम हमारे last estimate की तरफ आगे बढ़ते हैं जिसका नाम है एनुवल रिपेयर एंड एनुवल मेंटेनेंस एस्टीमेट जिसको शॉर्ट फॉर्म में ए ए आर एंड एम भी कंस्ट्रक्शन फिल्ट पे बोला जाता है अगर कोई एक कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है तो इसके रिकार्डिंग कितने एस्टीमेट बनते सबसे पहले प्रीडिन नरी एस्टीमेट बनता है फिर डिटेल्ड बनता है अगर कारे में कुछ चेंज़स आए रिवाइज बनेगा कुछ नया कार आ जाए सप्लीमेंट्री बनेगा मटीरल में डिवेशन हो कॉस्ट में सेविंग हो सप्लीमेंट्री बनेगा काम बीच में रुक जाए सप्लीमेंट्री बनेगा होता क्या है साथ ही साथ अगर सब्सक्राइब हम एक्जामपल लेते हैं एक कोई ब्रीच का प्रोजेक्ट है और जो इस ब्रीच के प्रोजेक्ट को कंपानी कर रही है वो कंपानी एक्स वाइज़ेट कंपानी एक कहीं पर इस प्रीच कंस्रक्शन का टेंडर निकला तो जब टेंडर निकला तो सबसे पहले प्रीद्लिंदारी इस्टेमेट बनाओगा फिर काम चालू हुए तो मटेरल में डेविएशन या कुछ एक्स्तु काम या काम बीच में रुखा तो यह तीन एस्टिमेट बनेंगे अब क्या होता है एसे जो प्रोजेक्ट्स हैं एसे जो कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट जो पब्लिक यूज्ज के लिए होते हैं जैसे ब्रिजेस जैसे की टनल जैसे की रोड जैसे की कलवर्ट यानि पुलिया ऐसे जो प्रोजेक्ट्स होते हैं ऐसे जो स्ट्रक्चर्चर्स होते हैं इन में मेंडेरिंस की रिक्वार्मेंट होती है जब इनको बनाया जाता है तो साल दर साल जब लोग इनको यूज करते हैं ब्रिजेश को टनल को केनाल तो एसे में उनका कहीं न कहीं deterioration होता है और उनको चलाइमान बनाने के लिए उनके serviceability को maintain करने के लिए वार्शिक रूप से repair और maintenance annual repair और maintenance की भी आवश्चक्ता होती है building project में इसकी बात नहीं आगी residential projects में इसकी बात नहीं आगी बट हाँ ऐसे जो भी project हैं जो public use के लिए हैं वहाँ पे जरूर repair और maintenance की बात आई तो कि अगर किसी ने अपना खुद तक घर बनाया उसको तो वो खुद repair maintenance कर लेगा उसके लिए वो अलग से किसी और आदमी को क्यों ठेका गया contact देगा अलग से contact या tender देने की बात तबाएगी जब उसको कोई एक body manage नहीं कर सकती और किसी दुसरे के बिहाफ में उसे maintain करवाना चाहती है तो अगर PWD responsible authority है PWD इस bridge की honor है PWD competent authority है तो XYZ company जिससे bridge बनवाया वो contractor है तो जब उससे contract sign कराया जाता है इस project का जब उससे contract sign कराया जाता है इस project का उसी time उसे estimate बनवा लिया जाता है annual repair और annual maintenance estimate उस estimate के अंदर AR और AM के अंदर ये company आने वाले तीन से 5 साल तक के लिए इसके repair और maintenance का पूरा खर्चा वालशिक रूप से पूरा बना कर estimated प्रदान कर देती है competent authority को PWD को ये एक्सवाइजर company इस breach के बनने के बाद से 3 से 5 साल तक का जो भी repair maintenance वालशिक रूप से खर्चा आएगा उसका एक estimate बनाकर competent authority को दे दे और वो PWD वालशिक रूप से उस fund को release करते रहेगा और वो जो estimate बनता है उसको बोलते हैं हम annual repair and annual maintenance estimate तो यहां से exam में question ये पुछते हैं कि annual repair and annual maintenance estimate जो होता है वो कब sign किया जाता है तो ऐसा नहीं होता कि construction project खतम होने के बाद इस पर विचार कते हैं जब कोई construction project start होता है या मैं तो बोलता हूं जब उस construction project का contract किया जाता है उसको बनाने का तभी उसी company के साथ public use वाले project का annual repair and annual maintenance estimate भी sign करा लिया जाता है उसी company से क्योंकि उसको सब पता होता है जहां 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 उसने बनाया उसको पता है कहां कहां पर repair and maintenance के आवर्शक्ता आ सकती है इसलिए उसी company से repair and maintenance का supplementary supplementary revise estimate और annual repair and annual maintenance estimate को अलग अलग practical लग के example से समझाने की कोशिश की है अगर आपको यह सारे estimate प्रापर तरीके से समझ में आए तो आप वीडियो को लाइक करें और अगर आपको अच्छा लगाए तो आप comment box के अंदर भी उसको mention कर सकते हैं नेक्स हमारा जो लेक्चर आएगा उसमें हम contract और टेंडर के बारे में discuss करेंगे contract क्या होते हैं कितने प्रकार के होते हैं tender क्या होता कितने प्रकार का होता है और content टेंडर के दोरान जब notice निकाला जाता है notice inviting tender यानि NIT तो उसके अंदर कौन कौन सी other terms आती है terminology आती है during the filling of content and tenders उनके बारे में भी हम चल्चा करेंगे जैसे की earnest money, security deposit, mobilization fund, liquidated damages इन अलग-अलग terminology के बारे में भी discussion होगा साथी साथ schedule of rate, bill of quantity और abstract of estimated cost में क्या difference है इन तीनों term के बारे में भी वहाँ पे हम discuss करेंगे अगर आपको हमारे lectures अच्छे लग रहे हैं समझ में आ रहा हैं तो आप channel को subscribe करें और bell icon का बटन दबाना ना भूले बेल icon के बटन दबाने से जो भी आने वाले further lectures होंगे जो हम future में डालते जाएंगे QHC के lectures उनका update, daily update आपको मिलता जाएगा ठीक, thank you